क्या झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आने वाले दिनों में अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं? अपनी कुर्सी के लिए उन्होंने अपनी पत्नी kalpana soren को अपने उत्तराधिकारी के तौर पर तैयार करना शुरू कर दिया है। सूत्र बताते हैं कि kalpana soren के लिए साइमन मरांडी के पुत्र अपनी लिट्टीपाड़ा की सीट छोड़ने को तैयार बैठे हैं। सनद रहे कि पिछले वर्ष 2020 के अगस्त माह में गोड्डा से भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने लोकपाल के समक्ष एक याचिका दायर कर shibu soren और उनके पुत्रों के पास आय से अधिक संपत्ति होने के आरोप लगाए थे और साक्ष्य प्रस्तुत किए थे। लोकपाल ने इस मामले में जांच एजेंसियों को पी यानी प्रारंभिक जांच के आदेश दिए थे। एजेंसी ने अपनी जांच पूरी कर ली है। इस मामले में इस वर्ष 27 अगस्त को ऑर्डर आना था, पर वो 15 सितंबर तक टल गया। फिर तय हुआ कि ऑर्डर 15 अक्टूबर तक आएगा, लेकिन ऑर्डर अब तक नहीं निकला है। एक बार अगर आदेश आ गया तो यही पी एफआईआर में दर्ज हो सकती है। इस हालत में वर्तमान सीएम को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ सकता है। वहीं दूसरी ओर हेमंत सोरेन पर रेप का आरोप लगाने वाली मुंबई की ये मॉडल फिर से सामने आ गई है। पहली दफे तो उस लड़की ने अपना मुकदमा वापस ले लिया था, पर इस दफे तो कोर्ट ने ही उसे ऐसा करने से मना कर दिया है। निशिकांत दुबे और सुनील तिवारी ने उस लड़की के लिए कोर्ट से सुरक्षा की गुहार लगाई है। यानी हेमंत सोरेन हर तरफ से घिरते नजर आ रहे हैं। शायद इसलिए उन्होंने अपनी पत्नी kalpana soren को अपना उत्तराधिकारी बनाने की मुहिम शुरू कर दी है।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।